हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस वीडियो में। आज का हमारा टॉपिक स्टार्ट किया है हमने फिर से ट्रांसफार्मर का। तो इसमें हम सीधे क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, विद्युत मशीनों में लेमिनेटेड कोर का प्रयोग हम लोग किस लिए करते हैं या किसको घटाने के लिए करते हैं। जनरली हम लोग विद्युत मशीनों में लेमिनेटेड कोर का ही प्रयोग करते हैं, लेमिनेटेड सीट का प्रयोग करते हैं। इसको लगाने का मेन रीजन होता है कि ईडी करंट लॉस को क्या करना, कम करना। आप देख सकते हैं इसमें ईडी करंट लॉस को क्या किया जा रहा है, कम किया जा रहा है। इसका आंसर है ईडी करंट लॉस को कम करना। मेनली अगर किसी भी जिस पे हम वाइंडिंग करते हैं, जैसे अगर ट्रांसफार्मर की बात की जाए तो ट्रांसफार्मर का जो कोर होता है वो जनरली एक मोटे मेटल का ना बना करके पतले पतले सीट का बनाया जाता है। आपने बचपन में जब भी ट्रांसफार्मर जो खुला होगा, छोटा ट्रांसफार्मर, आपने उसमें अलग अलग आकार के शेप में आपने देखा होगा। वो ट्रांसफार्मर का जो सीट रहता है उसी को क्या बोलते हैं, और ये पतली पत्ती का बनाया जाता है जो कि सिलिकॉन स्टील का बना होता है। विद्युत मशीनों में लेमिनेटेड कोर का प्रयोग हम लोग किस लिए करते हैं? लेमिनेटेड कोर का प्रयोग ईडी करंट लॉस को घटाने के लिए करते हैं, जबकि हिस्टेरिसिस लॉस पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। यह दोनों ही कोर लॉस है। हालांकि ईडी करंट लॉस और हिस्टेरिसिस लॉस जो होते हैं वो क्या होते हैं, कोर लॉस में आते हैं, और कॉपर लॉस जो होते हैं वो जिसको कि आई स्क्वायर आर भी हम लोग बोलते हैं, I square R, copper loss को हम लोग आई स्क्वायर आर बोलते हैं। और कोर लॉस में हमारा कौन सा आता है, ईडी करंट लॉस और हिस्टेरिसिस लॉस। ये लॉस इसका फिक्स है, लोड बढ़ने और घटने पे चेंज नहीं होता है, जबकि कॉपर लॉस होता है लोड बढ़ने और घटने पे चेंज होता है। लोड बढ़ता है तो कॉपर लॉस बढ़ते जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें हम लोग फार्मूला देख लेते हैं। हिस्टेरिसिस लॉस का क्या फार्मूला है, डब्ल्यू एच बराबर है B one point six maximum F into V है, ठीक है। और ईडी करंट लॉस का फार्मूला देख लीजिए आप, बी मैक्सिमम का स्क्वायर, फ्रीक्वेंसी का स्क्वायर, थिकनेस का स्क्वायर और वॉल्यूम का स्क्वायर। इसमें ठीक टी क्या है, उसकी मोटाई है, जो भी आप सेल यूज कर रहे हैं उसकी मोटाई थिकनेस है। भी वॉल्यूम यानी आयतन है, एफ फ्रीक्वेंसी पे भी डिपेंड करेगा हिस्टेरिसिस लॉस। अगर आपको क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाए कि हिस्टेरिसिस लॉस क्या फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, तो हिस्टेरिसिस लॉस और ईडी करंट लॉस दोनों फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है। लेकिन हिस्टेरिसिस लॉस जो है आप देख सकते हैं थिकनेस पे डिपेंड नहीं करता, ईडी करंट थिकनेस पे डिपेंड करता है। इसीलिए जो होता है लेमिनेटेड कोर बनाया जाता है और जो थिकनेस पतली पत्ती का बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं।
ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जाता है कि वोल्टेज रेगुलेशन का फॉर्मूला बताइए। तो वोल्टेज रेगुलेशन का जो फार्मूला होता है वो होता है no load minus full load बटा में full load into hundred. Percentage में वोल्टेज रेगुलेशन पूछेगा तो इंटू हंड्रेड। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसका पहला number option no load minus full load बटा फुल लोड, ये सही है, ये इसरो में पूछा गया क्वेश्चन है। देख सकते हैं परसेंटेज वोल्टेज रेगुलेशन ये दिया गया है। परसेंटेज में पूछा जाएगा तो no load minus full load बटा फुल लोड गुणे सौ। कहीं कहीं आपको ये इस तरह से लिखा मिलेगा भी जीरो बटा भी बटा भी इंटू हंड्रेड, तो कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ट्रांसफार्मर की कोर के निर्माण के लिए सबसे उपयुक्त सामग्री कौन सी होती है? ट्रांसफार्मर का अगर हमको कोर बनाना है तो आपको सबसे उपयुक्त सामग्री, आप यहाँ को इस तरह के क्वेश्चन को हमेशा ऑप्शन से चूज किया जाता है। इसमें आप देख सकते हैं हॉट रोल्ड गेन स्टील ये नहीं होगा, cold roll grain steel, cast iron, cast steel, cast iron का नहीं बनता है, कास्ट स्टील का भी नहीं बनता है, cold roll grain oriented steel का बनाया जाता है, सी आर जी ओ जिसको बोलते हैं, C R G O steel. Next question पे चलते हैं, इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। ट्रांसफार्मर की कोर के निर्माण के लिए हम लोग सी आर जी ओ स्टील उपयुक्त लेमिनेशन प्रयोग करते हैं। इसके अंदर ईडी करंट लॉस और हिस्टेरिसिस हानियाँ न्यूनतम होती है। इस मेटल का उपयोग करने का मेन रीजन क्या है? ईडी करंट लॉस, भंवर धारा हानि और हिस्टेरिसिस लॉस को कम करना। यह मिश्र धातुओं की पत्ती से बनी होती है। जैसा कि हमने बताया कि ये एक मोटे मेटल का न बना करके पत्तियों का बनाया जाता था। तथा कोर में प्रयोग होने वाला उच्च लोहा सिलिकॉन अंश का होना चाहिए। इसमें क्या होना चाहिए? सिलिकॉन लेमिनेटेड जिसको हम बोलते हैं। और इसमें आपका ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि उसमें सिलिकॉन की मात्रा लगभग कितनी होनी चाहिए, तो चार परसेंट तक होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ग्लास के साथ सिलिका जेल ब्रीदर फिट होते हैं ताकि क्रिस्टल का रंग दिखाई देता रहे। क्रिस्टल जब क्रिस्टल जब नमी अवशोषित कर लेता है तब उसके, उसका रंग नीले में बदल जाता है।
ग्लास के साथ सिलिका जेल ब्रीदर, आपने जब भी ट्रांसफार्मर देखा होगा तो ट्रांसफार्मर में एक ब्रीदर लगा होता है। ब्रीदर के नीचे ग्लास में कप में ऑयल भी भरा होता है और ये जो जिसमें ब्रीदर में क्रिस्टल में सिलिका जेल भरा होता है वो क्या होता है, एक छोटा-छोटा पार्टिकल होता है, वो ऐसा मेट सिस्टम में भरा होता है जो कि हमको दिखाई दे, यानी कि ग्लास में भरा रहता है, ग्लास के बॉटल में टाइप में भरा रहता है। क्रिस्टल जब नमी अवशोषित कर लेता है तब वो नीला बन जाता है। तो यानी प्रारंभ में जब जो भरा रहता है वो कौन सा रंग का होता है, तो वो गुलाबी होता है, पिंक। और जैसे ही अगर वो नमी सोखने लगता है, अगर हल्का सोखता है तो वो वायलेट कहला जाता है, और जब वो पूरा सोख लेता है तो वो क्या होता है, ब्लू, ब्लू रंग में हो जाता है। डीएमआरसी में को ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जब हल्का नमी सोखता है, यानी तीनों ऑप्शन दे दिया गया था कैसे उसका रंग चेंज होता है। तो जब नया रहता है तो गुलाबी होता है और फिर वायलेट यानी बैंगनी हो जाता है और ब्लू यानी नीला हो जाता है। ये नीला यानी कि ख़राब हो गया, अब इसको चेंज करना है। चेंज करने के लिए आप तो या तो आप नया क्रिस्टल लगा सकते हैं, नया सिलिका जेल लगा सकते हैं, या डेढ़ सौ से दो सौ डिग्री सी टेम्परेचर पर आप सिलिका जेल को गर्म कर देने पे भी वो क्या होगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। आप देख सकते हैं ऑप्शन, सिलिका जेल रेबो का रंग नीले में बदल जाता, पहले बैंगनी फिर गुलाबी हो, हो जाती है। गुलाबी यह प्रदर्शित करता है सिलिका जेल की नमी सोखने की क्षमता समाप्त हो गई है तथा तब इसे बदल कर हमने, सॉरी दोस्तों, हमने यहाँ उल्टा बता दिया है। प्रारंभिक में जो ये रंग जो होता है वो नीला होता है, फिर बैंगनी होता है यानी वायलेट, और बाद में गुलाबी होता है। आप याद रखिएगा इसको। प्रारंभ में जो नया क्रिस्टल जो होता है सिलिका जेल का वो नीला होता है, वो नमी हल्का सोखने लगता है बैंगनी यानी वायलेट, और पूर्णतः अगर गुलाबी हो गया है तो वो ख़राब हो गया, और उसको आपको चेंज करना है। और चेंज करने के लिए या तो आप नया लगाएं या तो डेढ़ सौ से दो सौ डिग्री सी टेम्परेचर तक उसको गर्म करके भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। करंट ट्रांसफार्मर के प्राइमरी सर्किट में जब करंट प्रवाहित हो रहा है तब सेकेंडरी परिपथ को, तो सेकेंडरी परिपथ कभी भी ओपन नहीं रखना चाहिए।
हमेशा सेकेंडरी जो परिपथ होता है सेकेंडरी को शॉर्ट सर्किटेड रखना चाहिए। इसका आंसर है एक नंबर। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। सीटी की सेकेंडरी कुंडली को खुला नहीं रखना चाहिए। खुला होने पर द्वितीय कुंडलन में अति उच्च वोल्टता उत्पन्न होगी और वहां पर कार्य करने वाले व्यक्ति के लिए घातक होगी। इसके साथ ट्रांसफार्मर की कोड भी अतिरिक्त संतृप्त होकर अपना चुंबकीय गुण सदैव के लिए नष्ट कर देगी। और जो सीटी जो होता है सीटी के सेकेंडरी में हमेशा फाइव एम्पियर ही होता है या वन एम्पियर होता है। यानी कि जो सीटी होता है वो कौन सा ट्रांसफार्मर में आता है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर। और जो हमारा पीटी होता है पोटेंशियल ट्रांसफार्मर वो स्टेप डाउन में आता है। और ये दोनों बेसिकली करंट ट्रांसफार्मर और पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का यूज जो होता है हैवी ट्रांसमिशन लाइन में मीटरिंग इंस्ट्रूमेंट, ये मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट के रूप में यूज किया जाता है। जैसे हम बड़े 132, 220, 500 केबी के लाइनों में हम डायरेक्ट वोल्ट मीटर लगा के मेजर नहीं कर सकते, इतना बड़ा इक्विपमेंट नहीं है वोल्ट मीटर। तो उससे के लिए क्या करते हैं हम कि लाइन के पैरेलल में पीटी को लगाते हैं। पीटी को लगाने के बाद हम पीटी से कनेक्ट कर देते हैं वोल्ट मीटर और उससे हम मेजरमेंट कर लेते हैं। सेम सर्किट सीटी को लाइन के सीरीज में लगा के हम लोग करंट को मेजर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट हमारा छः नंबर क्वेश्चन है कि वोल्ट मीटर के परिचालन के लिए विभव ट्रांसफार्मर पोटेंशियल ट्रांसफार्मर का उपयोग उच्च वोल्टेज को निरापद वोल्टेज तक घटाने के लिए किया जाता है। प्राइमरी में फेरों की संख्या, अभी हमने पीटी के बारे में बताया था, आप याद रख सकते हैं पीटी जो होता है स्टेप डाउन होता है, यानी कि प्राइमरी में जो होगा वो क्या होगा, फेरों की संख्या ज़्यादा होगा और सेकेंडरी में फेरों की संख्या कम होगा। तो ऑप्शन देखते हैं, सेकेंडरी में फेरों की संख्या से कम, तो प्राइमरी में फेरों की संख्या होगा सेकेंडरी के फेरों की संख्या से अधिक। बी नंबर इसका ऑप्शन सही है। अगर सीटी का बात किया जाता है तो सीटी क्या होता है, स्टेप अप होता है, स्टेप अप। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ट्रांसफार्मर की लौ क्रोड में पलटन का प्रयोजन जो हम लोग इसका इंग्लिश देखिए लेमिनेटेड, लेमिनेटेड हम लोग क्यों यूज करते हैं, जो भी C R G O material use करते हैं वो लेमिनेटेड क्यों यूज करते हैं, तो यही ईडी करंट लॉस को दूर करने के लिए। बी मैक्सिमम का square F square T square into V.
फार्मूला अवश्य याद रखें, फार्मूला से रिलेटेड भी क्वेश्चन आते रहते हैं या न्यूमेरिकल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो दो ट्रांसफार्मर के समांतर परिचालन के लिए अनिवार्य शर्त कौन सा नहीं है? तो इसका ऑप्शन देखते हैं, फेज सीक्वेंस सेम होना चाहिए, सही है, फ्रीक्वेंसी भी सेम होना चाहिए, वोल्टेज रेशियो भी सेम होना चाहिए, ट्रांसफार्मर का रेटिंग जो है केवी रेटिंग समान होना चाहिए, सही नहीं है। पैरेलल ऑपरेशन का यूज ही हम करते हैं, जैसे हमको अगर 100 केवी का एक ट्रांसफार्मर है, एक 50 केवी का है, तो हमको अगर डेढ़ सौ दो सौ के वी का ज़रूरत है तो हम 200 का एक अलग ट्रांसफार्मर न लगा के हम अपने 100 के वी और 50 के वी को ही जोड़ के डेढ़ सौ से अधिक, ये इस दोनों की क्षमता से अधिक क्षमता पैरेलल ऑपरेशन का यूज ही है मैक्सिमाइज पावर अवेलेबिलिटी के लिए। तो इन दोनों के क्षमता से अधिक क्षमता उत्पन्न करता है, इसीलिए हम लोग इसको पैरेलल ऑपरेशन में ट्रांसफार्मर करते हैं दो दो से अधिक। तो इसमें के वी रेटिंग ज़रूरी नहीं है, यानी ज़रूरी नहीं कि हमको सौ हंड्रेड का ही लेना है। तो ये दोनों आपका ये ऑप्शन गलत है, बाकी ये तीनों ऑप्शन, यानी कि आप अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि फेज सीक्वेंस सेम होना चाहिए पैरेलल ऑपरेशन के लिए क्या शर्त है, फेज सीक्वेंस सेम होना चाहिए, फ्रीक्वेंसी सेम होना चाहिए और वोल्टेज अनुपात सेम होना चाहिए। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। समान केवी रेटिंग की आवश्यकता नहीं होती, आवश्यक शर्त क्या है, फेज सीक्वेंस सेम होना चाहिए, वोल्टेज, फ्रीक्वेंसी, पोलरिटी और पर यूनिट इम्पीडेंस, ये एक्स्ट्रा हमने लिखा था तो ये दोनों भी आप चेक कर सकते हैं। दो एक्स्ट्रा है, उसका पोलरिटी भी सेम होना चाहिए और पर यूनिट इम्पीडेंस भी सेम होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फिगर देख के आप बताइए कि ये कौन सा ट्रांसफार्मर है। तो ट्रांसफार्मर, ऑटो ट्रांसफार्मर ऐसा ट्रांसफार्मर होता है जिसमें एक ही वाइंडिंग होती है और वही वाइंडिंग क्या करती है, दोनों का काम करता है। तो आप ये फिगर को देख करके कॉइल का, चौक का, रियोस्टेट का नहीं है, ऑटो ट्रांसफार्मर का पार्ट है। ऑटो ट्रांसफार्मर जो होता है वो सेल्फ इंडक्शन पे काम करता है। जनरली जो ट्रांसफार्मर होता है वो म्यूचुअल इंडक्शन पे काम करता है, लेकिन जो ऑटो ट्रांसफार्मर होता है वो सेल्फ इंडक्शन में काम करता है। और ट्रांसफार्मर जो होते हैं जनरली ट्रांसफार्मर में दो वाइंडिंग होता है, ट्रांसफार्मर में हमेशा दो वाइंडिंग होते हैं, लेकिन ऑटो ट्रांसफार्मर में एक ही वाइंडिंग जो होते हैं वो प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों का काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक friction losses in real transformer. Real transformer में कोई भी फ्रिक्शन नहीं होता है, क्योंकि फ्रिक्शन ना होने का कारण क्या है, वास्तविक परिणमित्र में घर्षण हानियाँ शून्य होती है, लेकिन जब किसी वास्तविक परिणमित्र पर लोड होता है तब उसकी क्रोड में हानियाँ होती हैं, जिन्हें हम लौ हानियाँ कहते हैं। परिणमित्र के प्राथमिक द्वितीय कुंडली में ताम्र हानि, copper loss, I S square loss जिसको बोलते हैं, तथा इन हानियों को पूर्ण रूप से नग्न नहीं माना जा सकता। तो रियल ट्रांसफार्मर में घर्षण हानि कितना होता है? शून्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। एक transform transformer is a device, तो ट्रांसफार्मर एक डिवाइस है, उसका काम क्या है? चेंज एसी टू डीसी नहीं है, कन्वर्ट डीसी टू एसी नहीं, ये रेक्टिफायर का काम होता है। Step and step down voltage and current, step C number option है step up and step down AC voltage. देखिए कितना क्लोजली ऑप्शन दिया गया है, step up and step down. चूँकि ये जो होता है एसी पे ही, जो ट्रांसफार्मर हमारा होता है वो एसी पे ही काम करता है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है नॉर्मल कि ट्रांसफार्मर जो होता है किस कैसी युक्ति है, तो एसी पे चलने वाली मशीन है। अगर हम अगर ये भी क्वेश्चन आता है कि अगर ट्रांसफार्मर को हम डीसी सप्लाई देते हैं तो क्या होगा, तो क्या ट्रांसफार्मर पूरा जल जाएगा या उसका कोई एक वाइंडिंग जलेगा या दोनों वाइंडिंग जलेगी। तो इसका ऑप्शन होगा जिस सोर्स से, यानी हम अगर प्राइमरी को डीसी सप्लाई से जोड़ते हैं तो क्या होगा, इसका प्राइमरी वाइंडिंग जल जाएगा, क्योंकि ये डीसी में जो होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नहीं होता है, एसी में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होता है, Faraday law of electromagnetic induction. इस कारण क्या होता है, ट्रांसफार्मर का ट्रांसफार्मर का प्राइमरी जल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। ए एक आदर्श परिणमित्र की प्राथमिक शक्ति सौ वाट है, विभव अनुपात दो रेशियो वन है, द्वितीय शक्ति क्या होगी। तो आइडियल ट्रांसफार्मर में क्या होता है, प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों का क्या होता है, बराबर होता है। इसका ऑप्शन होना चाहिए। तो चलते हैं।